सो फाइनली स्वागत है आप सभी को Gyapan Academy के इस नए लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लेकर के आए हैं क्लास 12 English का। जी हाँ, क्लास 12 English का टॉप 100 क्वेश्चन। जी हाँ, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखिएगा और दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जी हाँ, तो आज हम लोग पोएट्री का पूरा फुल objective करने वाले हैं। टॉप 100 लेकर के आए हैं पूरे आपके लेसन 1 से लेकर के लेसन 10 जितना भी objective इंपॉर्टेंट बन जाने वाला है पूरा का पूरा इंपॉर्टेंट objective लेकर के आया हूँ। और इसको देख लीजिए, यहाँ पर ऑलरेडी मैं लिखा हूँ, देखो और जा करके एग्जाम दो, प्रश्न यहीं से रहेंगे। जी हाँ, बस आपको देख लेना है और जा करके आप एग्जाम हॉल में बैठेंगे तो प्रश्न देखते ही आप आंसर को लगा करके आएंगे। यस, this is guarantee. चलिए अब हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं विथ फुल्ली एनर्जी। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। मतलब इस पूरे पोएट्री सेक्शन का, पूरे पोएट्री सेक्शन का बाबू मेरे, पूरे पोएट्री सेक्शन का हम टॉप 100 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। ये मजाक कोई बात नहीं है, इसके लिए हमने मेहनत किया है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। मैं बार बार इसलिए कर रहा हूँ कि बीच में मैं कुछ भी आपका समय नहीं लेने वाला हूँ ये सब कहने के लिए। फाइनली मैं पहले ही बता दे रहा हूँ कि आप वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देख लीजिएगा और देखने के बाद जाइए आप एग्जाम देने के लिए, आपको इसी से प्रश्न देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बिना देर के सेशन की शुरुआत करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है sweetest love I don't goe is written, यानी जो sweetest love I don't goe ये जो चैप्टर का नाम है ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जॉन डोनी। अब बात करते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या है, जॉन डोनी इज, यहाँ पर खाली स्थान में भरना है, मैंने कहाँ के पोएट थे, मैंने कहाँ के कवि थे, तो दूसरा का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ब्रिटिश। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या कर रहा है, who was forced to leave Oxford University without a degree, तो तीन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जॉन डोनी। चलिए हम लोग एकदम फास्ट करते हैं, हम लोग चल रहे हैं, बस आप क्वेश्चन देखिए आंसर क्या होगा वो देखते जाइए और फटाफट हम लोग इस पूरे टॉप 100 क्वेश्चन को धड़ाधड़ कर लेते हैं। ठीक है, चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि खाली स्थान में भरना है, has been described as a metaphysical poet, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चार का, आपका चार का बी हो जाएगा जॉन डोनी। ठीक है, फिर बात करते हैं अगला प्रश्न क्या हो जाएगा, John Donne wants to go away because he is not tired of his, दिए गए खाली स्थान में भरना है, तो पाँच का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी बिलव्ड हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, they who keep one another alive can never, खाली स्थान में भरना है, तो क्या हो जाएगा बता दीजिए फटाफट, तो छः का सही उत्तर हो जाएगा option B will be parted. आगे बात करते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, John Donne is going to leaving his wife behind, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो सात का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जर्मनी। ठीक है, अब देखते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा।
ठीक है, 8 नंबर कह रहा है कि destiny may take thee apart and may the fear fulfil is said by, किसके द्वारा कहा गया है? तो बताइए 8 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, द स्पीकर के द्वारा कहा गया है। अब बात करते हैं अगला प्रश्न, डोनी कंपेयर्स, यानी जॉन डोनी की बात हो रही है, Donne compares his journey to the, किसके साथ कंपेयर कर रहे थे अपने जर्नी को? तो अपनी यात्रा को कंपेयर कर रहे थे। 9 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, सन के साथ। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, द एंग्लो सेक्सन वेयर, खाली स्थान में भरना है पीपुल। जो एंग्लो सेक्सन थे वो कहाँ के निवासी थे, माने कहाँ के रहने वाले थे? तो बताइए वो पर्शियन थे कि जर्मनिक थे कि ग्रीक थे कि लैटिन थे, बताइए। तो 10 का सही उत्तर हो जाएगा 10 का बी। ठीक है, अब बात करते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, खाली स्थान में भरना है work include leaves of grass and drum taps. तो दिए गए किन कवि का नाम रखा जाए, ठीक है ना, जो leaves of grass and drum taps के बारे में किसी काम के प्रति इंक्लूड किया है। तो 11 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, वाल्ट विटमैन के द्वारा। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न, who composed leaves of grass, ठीक है ना, लीव्स ऑफ ग्रास को कंपोज किसने किया है? तो 12 का सही उत्तर हो जाएगा सी, वाल्ट विटमैन। ठीक है, 13 का उत्तर क्या होगा देख लीजिएगा। Who says, किसने कहा है कि every atom of blood is the same in all human beings, तो 13 का सही उत्तर हो जाएगा वाल्ट विटमैन। ठीक है, अब बात करते हैं अगला प्रश्न, वाल्ट विटमैन कितने साल पुराने थे, मतलब कितने साल के थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 14 का आपका सी, मैं बता दे रहा हूँ 14 का सी हो जाएगा 37। ठीक है, सैंतीस साल के थे। अब बात करते हैं अगला प्रश्न, Song of myself, ये जो है ये क्या है, लिरिक है कि इपिक है कि सोनेट है कि नन ऑफ these होगा? तो बता दीजिए 15 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, लिरिक है। चलिए अब बात करते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, Walt Whitman was not associated with which profession. Walt Whitman जो थे, ये जो राइटर थे, ये किसके साथ एसोसिएट नहीं थे, माने किस व्यवसाय के साथ वो नहीं थे, तो आपको बताना होगा। तो 16 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, डॉक्टर के पेशे से। अब बात करते हैं अगला प्रश्न, हु इज़ नॉन, किसको जाना जाता है एज द पीपुल्स पोएट, माने पीपुल्स पोएट के रूप में। तो 17 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, वॉल्ट विटमैन। ठीक है, 18 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, the line hoping to cease not till death is taken from, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 18 का Song of myself. अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ देखिएगा, Walt Whitman work as a volunteer nurse in, जो वाल्ट विटमैन थे वो किस रूप में काम करते थे, ठीक है ना, नर्स में वॉलेंटियर, नर्स वॉलेंटियर के रूप में किस में काम करते थे, तो आपको 19 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, सिविल वर्क।
ठीक है, अब यहाँ बात करते हैं अगला प्रश्न, the line hoping to cease not till death is taken from, किसके द्वारा लिया गया है? तो 20 का सही उत्तर हो जाएगा option A song of myself. बात करते हैं 21 नंबर प्रश्न का कि who run scolding for their food in now the leaves are falling fast, तो 21 का सही उत्तर हो जाएगा आपका डी बर्ड्स। ठीक है, अब बात करते हैं अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि now the leaves are falling fast, ये चैप्टर का नाम है, टॉक्स अबाउट किसके बारे में बात किया जा रहा है, डैश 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 मतलब खाली स्थान में भरना है, of human life, human life के किसके बारे में बात किया जा रहा है, तो 22 का सही उत्तर क्या हो जाएगा ज़रा बता दीजिए। तो 22 का सही उत्तर हो जाएगा फ्रस्ट्रेशन के बारे में। ठीक है ना, बात करते हैं अगला, the leaves are falling, यहाँ पर खाली स्थान में भरना है, तो आ, मतलब फास्ट जो पत्तियाँ थे वो फास्ट गिर रहे थे कि स्लो की गुड की सुन, मतलब क्या होगा इसका सही उत्तर आप लोग बता दीजिए। तो 23 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है ना, फास्ट। और यहाँ पर है खाली स्थान में भरना है, waterfall could bless the travellers passing through that way, तो दिए गए खाली स्थान में आपको भरना है कि क्या चीज़ है, तो दिए गए ऑप्शन के अनुसार 24 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी वाइट। ठीक है ना, अब यहाँ पर अगला प्रश्न है, travellers in their last distress is from, ठीक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 25 का A, now the leaves are falling fast. देखिए मैं फास्ट जो है ना मैं करा रहा हूँ, आप लोग बस आप ही लोग कहते हैं कि आप एकदम फास्ट चलिए सर, मतलब बिना समझाए बिना किसी मतलब का आप जो है ना, मतलब बिना किसी लाइन को समझाए आप जो है ना सर एकदम फास्ट चलिए, मतलब क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बस ये बताते चलिए। तो मैं भी उसी तरीके से कर रहा हूँ। बाद में आप लोग मत कहिएगा कि सर आपने प्रत्येक क्वेश्चन का और आंसर का बढ़िया से समझाया नहीं, बस आपको आंसर से मतलब है, इसलिए मैंने फटाफट वीडियो बना करके मैं डाला। हाँ, बस ये चीज़ है कि खोजने में मुझे, मैंने जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खोजने में थोड़ी सी हमको समय लगी, इसलिए ये वीडियो अपलोड होने में थोड़ी सी देर हो गई। चलिए, तो 26 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, 26 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि and the active hands must, यहाँ पर दिए गए खाली स्थान है लॉर्निंग ऑन द सेपरेट नीज, तो इसका 26 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी फ्रीज। चलिए बात करते हैं अगला प्रश्न, and the nightingale is dumb is from, तो बताइए 27 का सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो 27 का सही उत्तर हो जाएगा option C, now the leaves are falling fast, option C. ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा 28 number, the line and the nightingale is dumb is taken from, तो फिर ये दोबारा शायद रिपीट क्वेश्चन हो गया है, तो 28 का बी हो जाएगा, now the leaves are falling fast. चलिए अगला प्रश्न देखते हैं 29 number, and the active hands must, दिए गए खाली स्थान में भरना है लॉर्निंग ऑन द सेपरेट नीज, तो 29 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी फ्रीज हो जाएगा। ठीक है, आप लोग आंसर को देखते चलिए, मतलब आपको क्वेश्चन देखते ही देखिए जिस रास्ते से कोई स्टूडेंट गुजरा हुआ रहता है ना, तो कभी दो चार महीने के बाद लेकर के जाओ तो उस रास्ते से गुजरने के बाद थोड़ी सी भटक आती है, थोड़ी सी मतलब दिमाग में ये बातें आती है कि कभी इस रास्ते से मैं कभी गया हूँ। मतलब कुल मिला जुला करके अगर सारे ऑब्जेक्टिव के क्वेश्चन का आंसर अगर आप लोग देख लेते हैं तो मुझे लगता है कि क्वेश्चन देखने के बाद आंसर से आपको याद आ जाएगा कि मैंने शायद ये Gyapan Academy के प्लेटफॉर्म पर मैंने इस आंसर को देखा था, ठीक है ना, सुना था।
तो आप लगा कर आओगे और आपका आंसर सही भी होगा। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर। And the nightingale is dumb and the दिए गए खाली स्थान में will not come, बताइए। तो तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है ना, एंजिल, इसको एंगल भी पढ़ सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं अगला प्रश्न, यहाँ पर देखिएगा, thou watch watchest the last watching hours by hours from, दिए गए ऑप्शन में कौन सा सही है तो आपको बताना होगा। तो इकतीस का सही हो जाएगा ऑप्शन सी, और To autumn, ठीक है ना। दिए गए खाली स्थान में भरना है, ठीक है ना, was a great lover of nature, ठीक है। तो बत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जॉन कीट्स, ठीक है। आगे बात करते हैं कि जॉन कीट्स बिलोंग टू, किससे बिलोंग करते थे भाई जॉन कीट्स, तो आपका तैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए ब्रिटेन से बिलोंग करते थे। अब बात करते हैं अगला question, John Keats died of tuberculosis at the age of, माने जॉन कीट्स जो है ट्यूबरकुलोसिस बीमारी से वो मर गए थे, कितने उम्र के थे तबे मर गए थे बताइए। इसमें दिए गए ऑप्शन के अनुसार चौंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, छब्बीस साल की उम्र में वो ट्यूबरकुलोसिस से मर गए थे बेचारे। कीट्स इज ए, मतलब दिए गए खाली स्थान को भरना है, माने वो किस प्रकार के कवि थे तो बताना होगा। तो पैंतीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए रोमांटिक थे भाई, ठीक है। और दिए गए खाली स्थान में भरना है कि was a poet of nature, तो छत्तीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी जॉन कीट्स, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, Lamia and Hyperion are written by, ये किसके द्वारा लिखा गया है, तो सैंतीस का सही उत्तर बता दीजिए, तो ऑप्शन सी जॉन कीट्स के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह है, and gathering swallows twitter in the skies is taken from, तो अड़तीस का सही उत्तर हो जाएगा option C ode to autumn, ठीक है ना। उसके बाद से अगला प्रश्न देखिएगा, John Keats was born in, John Keats का जन्म कब हुआ था, तो उनतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए सत्रह सौ पंचानवे में। अगला प्रश्न देखिएगा आपके स्क्रीन पर है, कीट्स इज ए किस प्रकार के कवि, तो भाई ये दोबारा क्वेश्चन हो गया है, चालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए रोमांटिक थे। चलिए अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, when I crumble who will remember who is I in the line, तो ये इकतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए पोएट, ठीक है। <clears throat> अगला प्रश्न, in which poem does the poet express his sad feeling for a beautiful lady, तो बयालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी An epitaph, ठीक है। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, An epitaph is written by, ये जो चैप्टर है इस किसके द्वारा लिखा गया है, तो तैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा option B Walter de la Mare, ठीक है। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर थोड़ा सा आपसे मैं बात करके बता दूं कि अगर आप लोगों को प्रोज हो, ठीक है ना, प्रोज हो चाहे पोएट्री हो, ठीक है, मेरे बाबू, मेरे सोना, लड्डू, पेड़ा, जो भी, मतलब आप लोग मेरे बहुत प्यारे अच्छे विद्यार्थी हो। अगर आप लोग प्रोज हो या पोएट्री, ये किसी भी चैप्टर के नाम के साथ किसी राइटर का नाम याद करना चाहते हैं बहुत ही अच्छे ढंग से, मतलब यूँ चुटकियों में, तो इसका वीडियो अपलोड हुआ है।
आप प्लेलिस्ट में जा कर के देखेंगे, ठीक है। तो मतलब वो कहानी के माध्यम से, एक ट्रिक के माध्यम से आपको सिखा दिया गया है। प्रोज या पोएट्री किसी भी चैप्टर के नाम के साथ उस राइटर का नाम आपको चुटकियों में याद हो जाएगा, उसको आप लोग जरूर देख लीजिएगा। मतलब दो चार पाँच नंबर तो उसी से हो जाने वाला है, उसी वीडियो से क्लियर हो जाने वाला है। चलिए अब है अगला प्रश्न, वाल्टर डी ला मेयर न्यू ए, मतलब वो जानते थे, क्या जानते थे भाई, दिए गए खाली स्थान में who is now dead, ठीक है ना, अब वो कौन मरने वाला है भाई। तो मतलब आपको चौवालीस नंबर क्वेश्चन का बताना होगा कि लेडी, ऑप्शन ए, ठीक है। अगला प्रश्न, द पोएट थिंक्स दैट, दिए गए खाली स्थान में इज नॉट ओवर लास्टिंग, ठीक है। पैंतालीस का सही उत्तर क्या बात होगा, मतलब दिए गए खाली स्थान में भरना है, ठीक है ना। माने जो कवि है वो सोचता है कि माने कौन जो है वो अब ज़्यादा लास्टिंग <laughs> नहीं करेगा, तो पैंतालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ब्यूटी, मतलब ब्यूटी कभी ज़्यादा लास्टिंग नहीं करता है, ठीक है ना, किसी की सुंदरता ज़्यादा दिन थोड़ी ना लास्टिंग करता है। तो यहाँ पर अगला प्रश्न देख लीजिएगा फोर्टी सिक्स, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिएगा अगला प्रश्न, दिए गए खाली स्थान में भरना है, is an inscription on the tomb in the memory of the dead. तो दिए गए खाली स्थान में आपको भरना है, चैप्टर का नाम दिया हुआ है, इसमें कौन सा चैप्टर का नाम लिया जाए कि ये पूरा फुलफिल हो जाए। तो फोर्टी सिक्स का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए An epitaph, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, अगला प्रश्न क्या कर रहा है, here lies a most beautiful lady is a life from, तो दिए गए ऑप्शन में बताइए, तो यहाँ पर ऑलरेडी दिया हुआ है, तो फोर्टी सेवन का हो जाएगा ऑप्शन बी An epitaph, ठीक है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये रहा, Walter de la Mare was born in the year, ठीक है ना, उनका जन्म कब हुआ था, तो भाई फोर्टी एट का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी अट्ठारह सौ तिहत्तर। बात करते हैं अगला प्रश्न क्या है, where does the lady lie, ठीक है ना, वो लेडी कहाँ पड़ी हुई थी, तो आपको बताना होगा, तो फोर्टी नाइन का सही उत्तर हो जाएगा ग्रेवयार्ड में पड़ी थी, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, the line I think she was the most beautiful lady is from, तो पचास का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी An epitaph, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, is remembered as a war poet, मतलब uh, दिए गए खाली स्थान पर आपको भरना है, तो इक्यावन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए रूपर्ट ब्रूक, ठीक है। बावन नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा, in hearts at peace under and English heaven is from, तो दिए गए ऑप्शन में कौन सा सही होगा, तो फिफ्टी टू का सही हो जाएगा ऑप्शन डी The solder. अगला प्रश्न देखिएगा, The solder belong to, दिए गए खाली स्थान में भरना है, ये भाई सोल्डर जो थे कहाँ से बिलोंग करते थे, तो तिरपन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए इंग्लैंड से, ठीक है। अगला प्रश्न देखिएगा, how many war sonnet did Brooke write, तो चौवन का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए फाइव, ठीक है। उसके बाद से अगला प्रश्न है, a sonnet is a poem of, दिए गए खाली स्थान में कितने लाइंस के थे जो ये पोएम था, <clears throat> तो पचपन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, चौदह लाइन का था। ठीक है, छप्पन नंबर क्वेश्चन देख लीजिएगा, Rupert Brooke was born in, इनका जन्म कब हुआ था? तो छप्पन का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, अठारह सौ सतासी। अगला प्रश्न है, जरा देख लीजिएगा, Rupert Brooke died in the year, कब मरे थे भाई? तो संतावन का सही उत्तर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ पंद्रह। ठीक है, अगला प्रश्न देख लीजिए, अंठावन नंबर देखिएगा, the word English is use in the poem for how many times, यानी जो English वर्ड है वो पोएम में कितने बार इस्तेमाल किए गए हैं, कई बार यूज हुआ है, तो आपको बताना होगा। तो अंठावन का बी हो जाएगा दो बार। ठीक है ना। The word bore means, bore means क्या होता है भाई बताइए? तो उनसठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, जन्म देना होता है, गिव बर्थ। फिर बात करते हैं अगला प्रश्न, ए पल्स इन द, दिए गए खाली स्थान में भरना है, माइंड, माने जो ए पल्स इन द, माने ये आपकी किताब के दिए गए लाइन से ये क्वेश्चन है, तो साठ का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, इटर्नल। एक्सटर्नल भी नहीं होगा, ध्यान रखिएगा, और इंटरनल भी नहीं, इटर्नल होगा। फिर बात करते हैं अगला प्रश्न में, Macavity the mystery cat has been taken from, तो इकसठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, old possum book of practical cats. बासठ नंबर क्वेश्चन ज़रा देख लीजिएगा, who finds Macavity lazy and half asleep, तो बासठ का सही उत्तर हो जाएगा option C, T S Eliot. अगला प्रश्न देखिएगा, दिए गए खाली स्थान में is from his collection called old possum book of practical cats, तो तिरसठ का सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option A, Macavity the mystery cat. अगला प्रश्न, he is outwardly respectable whom is the poet referring to, तो चौंसठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, मेकाविटी, सॉरी यार इधर डी मेकाविटी। ठीक है, पैंसठ का देख लीजिएगा, Macavity is the, Macavity is full of, ठीक है ना, तो पैंसठ का दिए गए ऑप्शन में आप लोग बताइए, तो पैंसठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, डिसिटफुलनेस। ठीक है, अगला प्रश्न देख लीजिएगा, the waste land has been composed और रिटर्न बाई, तो छियासठ का सही उत्तर हो जाएगा option A, T S Eliot. बात करते हैं अगला प्रश्न सड़सठ का, मेकाविटी इज, दिए गए खाली स्थान में on the scene of crime, सड़सठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, नेवर। ठीक है, उसके बाद से यहाँ पर अगला प्रश्न है, the wasteland is written by, जो ये है the Wasteland, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो अड़सठ का सही उत्तर हो जाएगा option A, T S Eliot के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न देख लीजिएगा, अगला उनहत्तर नंबर, ठीक है ना, मुंगू, देखो Mungo Jerry and Girdle bone are also, देखिएगा ये, अ, 2018 में पूछा गया प्रश्न है, आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा। तो इसका 69 का सही उत्तर क्या हो जाएगा ज़रा बताइए आप लोग। तो इसका हो जाएगा कैट्स, ऑप्शन डी। 70 नंबर का बताइए आप लोग क्या होगा। The poet compares Macavity to, ये किसके साथ कंपेयर्स कर रहे थे? तो 70 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, नेपोलियन के साथ। अगला प्रश्न है 71 number, crossing of rivers is an important volume of verse written by, किसके द्वारा लिखा गया है? तो 71 का हो जाएगा ऑप्शन, 71 का हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है ना, केकी एन दारूवाला, ठीक है। उसके बाद अगला प्रश्न देख लीजिएगा, tower of silence is related to, तो 72 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, पेरिस, ठीक है। अगला प्रश्न देख लीजिएगा, <clears throat> who wrote fire human, 73 का सही उत्तर हो जाएगा option C, T S Eliot, ठीक है। 74 नंबर क्वेश्चन की बात करें, once strolling at dawn past river bank and ghat is from, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 74 का ऑप्शन सी, फायर ह्यूमन। 75 की बात करें, the speaker in fire human, तो 75 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, इंडियन, ठीक है। किस रिलीजन से बिलोंग करता था? तो इंडियन से, ठीक है। उसके बाद से, अ, 76, केकी एन दारूवाला वाज किस रिलीजन से? तो 76 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, पारसी, ठीक है, और इसका इंडियन, ठीक है। उसके बाद से 77 नंबर की बात करें तो the ghat is littered with, तो 77 का सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option A, half burnt bodies, ठीक है। 78 की बात करें तो tower of silence is related to, तो 78 का सही उत्तर क्या हो जाएगा बताइए। 78 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। 79 की बात करें तो Keki N Daruwalla is a recipient, ठीक है, ऑफ, uh, साहित्य एकेडमी अवार्ड इन, माने इनको कब साहित्य एकेडमी अवार्ड मिला था भाई केकी एन दारूवाला को? तो 79 का सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, 1984। बात करते हैं अगला प्रश्न कि Keki N Daruwalla was born, माने इनका जन्म कब हुआ था? तो 80 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन बी हो जाएगा 1937। अगला बात करते हैं कि he lifted his head from, ठीक है, he lifted his head from his, तो 81 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्नेक, ठीक है। उसके बाद से बात करते हैं 82 number question, D H Lawrence exalt the values of primitive life in, तो 82 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्नेक, ठीक है। अब उसके बाद से देखिएगा अगला प्रश्न, and must wait must stand and wait for there he was at the trough before me is taken from, तो 83 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, स्नेक, ठीक है।
और यहाँ पर देख लीजिएगा अगला प्रश्न है, the snake looked at the poet, ठीक है, तो किस कवि के रूप में दिख रहा था भाई, कैसे दिख रहा था? तो चौरासी का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी वेगुअली, ठीक है। उसके बाद से बात करते हैं पचासी का, who decided to hit the snake, ठीक है ना, स्नेक को हिट करने के लिए, मारने के लिए किसने डिसाइड किया था? तो पचासी का सही उत्तर हो जाएगा ए, डी एच लॉरेंस। बात करते हैं छियासी नंबर क्वेश्चन का, and stooped and drank a little more is from, तो छियासी का सही उत्तर क्या हो जाएगा? Option C snake. सतासी नंबर क्वेश्चन की अगर बात करें तो and stooped and drank a little more the poet is referring to, तो यहाँ पर सतासी का लग रहा है सेम क्वेश्चन आ गया स्नेक, चलिए कोई बात नहीं है। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन की बात करें, David S Lawrence was born in, इनका जन्म कब हुआ था? तो अट्ठासी का सही उत्तर क्या हो जाएगा बताइए, तो अठारह सौ पचासी हो जाएगा, ठीक है ना, जब कांग्रेस का पहला अधिवेशन हुआ था, ठीक है ना। बात करते हैं David H Lawrence died in, ये कब मरे थे? तो 89 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी 1930, ठीक है। बात करते हैं नब्बे नंबर क्वेश्चन, it was दिए गए खाली स्थान day when the poet saw a snake, एक ऐसा दिन था जिस समय उन्होंने क्या मतलब एक कवि था जो स्नेक को देखा था, तो कौन सा मतलब मौसम था, कौन सा दिन था बताइए, माने कैसा दिन था? तो नब्बे का सही उत्तर हो जाएगा option B hot, hot day था, ठीक है। इक्यानवे नंबर की बात करें, who wrote summer in Kolkata, summer in Kolkata किसने लिखा है? तो इक्यानवे का सही उत्तर हो जाएगा कमला दास, ठीक है। बारह सॉरी बानवे नंबर क्वेश्चन है, कमला दास इस दिए गए खाली स्थान में भरना है, पोएटेस किस प्रकार की, कहाँ की कवि थे? तो बानवे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी इंडियन थे, ठीक है। तिरानवे नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिए गए खाली स्थान lived with her grand mother, ठीक है, तो तिरानवे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी कमला दास, ठीक है। अब बात करते हैं चौरानवे number, there is a house now far away where once I received love is from the poem, तो चौरानवे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है, ग्रैंड मदर्स हाउस, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, स्नेक वेयर सीन अमोंग दिए गए खाली स्थान में इन माई ग्रैंड मदर्स हाउस, तो पंचानवे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी बुक्स, ठीक है। छियानवे नंबर क्वेश्चन है, ज़रा देख लीजिएगा, autobiography of Kamala Das was published in, तो छियानवे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ छिहत्तर, ठीक है। संतानवे नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, my grandmother's house is written by, ये किसके द्वारा लिखा गया है? तो संतानवे का सही उत्तर हो जाएगा कमला दास के द्वारा लिखा गया है। अंठानवे कमला दास का जन्म कब हुआ था भाई? तो अंठानवे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी इकतीस मार्च उन्नीस सौ चौंतीस, ठीक है। उसके बाद से निन्यानवे की बात करें तो who use to live with her grandmother, ठीक है ना, ग्रैंड मदर के साथ आ, कौन रहा करता था? तो निन्यानवे का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए कमला दास। उसके बाद से लास्ट क्वेश्चन आपके इस सेशन का है कि Kamala Das remembers the happy days spend in the sweet company of her, ठीक है, अपना खुशी वाले दिन कब स्पेंड करते थे, ठीक है, तो कमला दास के बारे में पूछा जा रहा है, तो हंड्रेड का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी ग्रैंड मदर के साथ, ठीक है ना, अपने ग्रैंड मदर के साथ एक खुशी वाली, ठीक है ना, आ, मतलब जो है ना दिन दिनचर्या को वो गुजार रहे थे। तो फाइनली हंड्रेड का ऑप्शन सी होगा और इस हंड्रेड क्वेश्चन के साथ हम इस सेशन की जो है ना इन द एंड करते हैं। और आपको ये सेशन कैसा लगा, क्योंकि आप लोग बोले भी थे कि सर थोड़ा सा देखिए, हम लाइव जब करा रहे थे ना तो आप लोग कह रहे थे सर थोड़ा फास्ट चलिए, फास्ट चलिए, ठीक है ना। तो मेरे को लग गया कि आप लोग क्वेश्चन को समझना नहीं चाहते हैं, आंसर को समझना नहीं चाहते, बस आप क्वेश्चन का आंसर देखना चाहते हैं। तो मेरे को भी लगा कि चलो भाई पूरी आपके जो पोएट्री सेक्शन है, पोएट्री सेक्शन पूरे दस चैप्टर का हम टॉप हंड्रेड क्वेश्चन निकाल लें जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो मैंने बहुत मेहनत किया और मेहनत करने के बाद जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो बार बार क्वेश्चन पूछे जाने वाला है या पूछने के जो चांसेज हैं, वही क्वेश्चन में पूरे हंड्रेड जो है ना, पूरे हंड्रेड क्वेश्चन को मैंने सेट कर दिया और सोचा कि चलो भाई इसको वन शॉट के माध्यम से आप तक पहुंचा दें। तो फाइनली इस सेशन की द एंड यहीं पर करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।